नमस्कार दोस्तों, देखिए इस वीडियो में हम BSTC और पीटीटी एग्जाम के लिए हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। और देखिए BSTC और पीटीटी के बिल्कुल एग्जाम पैटर्न पर ये प्रश्न आधारित हैं, बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न इन दोनों एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो देखिए लगभग 25 प्रश्न इस वीडियो में हम देखेंगे और हिंदी व्याकरण के हर एक टॉपिक से मैंने ये इसमें प्रश्न लेने का प्रयास किया है। तो बिल्कुल आपको एग्जाम जैसा ही पेपर इसमें देखने को मिलेगा, तो आपको वीडियो अंत तक देखना है और हर एक प्रश्न को हम बिल्कुल व्याख्या सहित देखेंगे और आपको खुद से भी ट्राई करते हुए चलना है कि इस प्रश्न का आंसर क्या हो सकता है, साथ साथ कमेंट करते हुए चलना है और अंत में आपको कमेंट करके बताना है कि 25 में से कितने क्वेश्चन आपको इनमें से आ रहे थे। और अंत में अब मैं आपको एक प्रश्न भी पूछूंगा जिसका आंसर भी आपको कमेंट करके बताना है। तो देखिए अगर पहले प्रश्न की बात करें, क्या कह रहा है पहला प्रश्न, निम्न में से कौन सा उदाहरण दीर्घ संधि का नहीं है? दीर्घ संधि का उदाहरण कौन सा नहीं है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? वारिस, मानवेतर, रविंद्र या भूदर्भ। तो देखिए भूर्ध्व क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए वारिस दीर्घ संधि का उदाहरण है, रविंद्र दीर्घ दीर्घ संधि का उदाहरण है और भूर्ध्व ये भी दीर्घ संधि का उदाहरण है। लेकिन देखिए मानवेतर, मानवेतर अपने दीर्घ संधि का उदाहरण नहीं है, क्योंकि देखिए मानव मानवेतर का अगर संधि विच्छेद देखें तो क्या होता है इसका संधि विच्छेद? मानव धन इतर, मानव धन इतर इसका होता है संधि विच्छेद। ये अ और ई मिलकर क्या बन जाता है? ए बन जाता है। व में ये अ स्वर शामिल है तो अ और ई मिलकर क्या बन जाता है? ये ए बन जाता है। तो अपने मानवेतर हो गया इसका सही आंसर। मानवेतर अपने गुण संधि का उदाहरण है, मानवेतर अपने गुण संधि का उदाहरण है, तो अपने ऑप्शन भी हो जाएगा इसका सही आंसर। और देखिए बाकी वारिस हो गया, रविंद्र हो गया, भूर्ध्व हो गया, ये सभी अपने दीर्घ संधि के उदाहरण हैं। क्योंकि देखिए वारिस का अगर संधि विच्छेद देखें तो क्या होता है? वारी धन ईश, वारी धन ईश, ये वारिस का संधि विच्छेद होता है, ये अपने दीर्घ संधि का उदाहरण है। रवि, रवि धन इंद्र, रवि धन इंद्र, ये भी अपने दीर्घ संधि का उदाहरण। और देखिए भूर्ध्व, इसका अगर संधि विच्छेद देखें तो क्या होता है? भूधन ऊर्ध्व, भूधन ऊर्ध्व इसका होता है संधि विच्छेद। तो अपने वारिस हो गया, रविंद्र हो गया, भूर्ध्व हो गया, ये अपने दीर्घ संधि के उदाहरण है। और मानवेतर अपने गुण संधि का उदाहरण है। तो ऑप्शन बी है एकदम करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है वागीश शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो देखिए वागीश शब्द का सही संधि संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? वाक धन ईश। देखिए यहाँ पर ये प्लस का निशान इस फॉन्ट में कोई मिस्टेक है, प्रिंट नहीं हुआ है, तो आप देख सकते हैं। तो देखिए वागीश इसका क्या है? वाक धन ईश इसका संधि विच्छेद हो जाएगा, वाक धन ईश। देखिए क यहाँ पर आधा होगा, क यहाँ पर पूरा नहीं होगा, आधा होगा, तो वाक धन ईश ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर, वाक धन ईश। और इसमें संधि कौन सी है? व्यंजन संधि है, व्यंजन संधि। इस क का हो जाता है ग, पहला वर्ण इसमें तीसरा में बदल जाता है, क का हो जाता है ग, और इसमें ई की बड़ी मात्रा है तो ये गी हो जाती है, वागीश, इस प्रकार ये आ जाता है। व्यंजन संधि का उदाहरण है, तो वाक धन ईश हो जाएगा इसका सही संधि विच्छेद।
अगला प्रश्न है, प्रत्यक्ष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए जब भी उपसर्ग पूछा जाए तो सबसे पहले उस शब्द का संधि विच्छेद करके देखते हैं। देख लीजिए संधि विच्छेद इसका, प्रतिधन अक्ष। अगर संधि विच्छेद हो रहा हो तो अपने सबसे पहले संधि विच्छेद करके देखना है। प्रतिधन अक्ष प्रत्यक्ष का होता है संधि विच्छेद। तो देखिए इसमें उपसर्ग कौन सा हो जाएगा? जो शब्द के आगे लगते हैं उसको उपसर्ग कहते हैं, तो ये प्रति हो जाएगा इसका उपसर्ग। तो ऑप्शन डी है इसका करेक्ट आंसर। देखिए संधि विच्छेद तो हमने करके देख लिया, उपसर्ग है अपने इसमें प्रति, लेकिन संधि किस कौन सी है इसमें? तो देखिए प्रति में ये ई आ रहा है, यहाँ पर पीछे ई स्वर है और आगे ये अ है, तो ई के बाद विजातीय स्वर है, तो ये क्या क्या बन जाएगा? यह बन जाएगा। तो ये अपने प्रत्यक्ष ऐसे लिखा जाएगा। तो ये कौन सी संधि अपने? यण संधि। यण संधि का उदाहरण है। यण संधि आप नियम पढ़े होगे आपने, तो यण संधि का उदाहरण है अपने, ऑप्शन डी हो जाएगा प्रति, इसमें उपसर्ग है, ऑप्शन डी है करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, किस शब्द में अन उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? तो देखिए अन उपसर्ग का प्रयोग किसमें नहीं हुआ है? अनिच्छा, अनुचित, अनुपम या अनुगमन। क्या हो जाएगा इसका आंसर? आप कमेंट करके बता सकते हैं आंसर। तो देखिए अनिच्छा, अनधन इच्छा, अनधन इच्छा या अनिच्छा, इसमें अनुपसर्ग का प्रयोग है। अनुचित तो अनधन अन, अनधन उचित, अन प्लस उचित, इसमें अनुचित हो जाएगा। अनुपम, तो देखिए अनुपम का भी अगर देखें तो अन धन उपम इस प्रकार लिखा जाता है इसको। लेकिन देखिए अनुगमन, अनुगमन को अनुधन गमन ऐसे लिखा जाता है, तो अनु इसमें है उपसर्ग, लेकिन अन उपसर्ग किसमें है? अनुच्छा, अनिच्छा में है, अनुचित में है, अनुपम में है, लेकिन अनुगमन में अपने अनु उपसर्ग है, अनुपसर्ग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। इसमें अनुपसर्ग नहीं है, इसमें अनुपसर्ग है, तो इसका ऑप्शन डी है करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, घसेरा शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए घसेरा, इसको अगर देखें तो क्या आता है? मूल शब्द क्या है घसेरा में? घास मूल शब्द है। घास धन एरा इस प्रकार लिखा जाता है। एरा ये एम ए की छोटी मात्रा है यहाँ पर, तो घास धन एरा हो जाएगा इसका सही आंसर। जिस पर जिस प्रकार लुटेरा अगर पूछा जाए लुटेरा, तो लुटेरा को भी ऐसे लिखते हैं लूट धन एरा, लुटेरा में भी एरा प्रत्यय है। जैसे घास धन एरा, तो एरा इसमें हो जाएगा प्रत्यय। तो ऑप्शन सी है एकदम करेक्ट आंसर। घसेरा में अपने एरा प्रत्यय है और मूल शब्द कौन सा है इसमें? घास है। अगला प्रश्न है, शौर्य शब्द में मूल शब्द कौन सा है? तो देखिए शौर्य शब्द, शौर्य शब्द में अगर प्रत्यय पूछा जाए प्रत्यय, तो इसमें प्रत्यय तो अपने य है और मूल शब्द कौन सा है? सूर। सूर धन य, यह बनता है शौर्य। ये आपको ध्यान रखना है, महत्वपूर्ण है, पूछा जाता है। सूर धन य, ये बनता है अपने शौर्य। तो देखिए सूर, सूर का मतलब क्या होता है? जो वीर, बहादुर या फिर जो योद्धा होता है उसको सूर बोलते हैं। तो सूर, सूर से संबंधित अपने शब्द कौन सा है? शौर्य। मतलब किसी महान व्यक्ति का शौर्य, उसकी गाथा हम गाते हैं, ये शौर्य हो गया। तो इसका अपने मूल शब्द कौन सा है? सूर है इसमें, ऑप्शन सी। देखिए जिस प्रकार काव्य, काव्य आता है, काव्य में भी अपने यह प्रत्यय हैं। काव्य में मूल शब्द कौन सा है? कवि धन य, ये मिलकर बनता है अपने काव्य। जिस प्रकार दाम्पत्य आता है, दाम्पत्य में अपने दंपति धन य, दाम्पत्य, दंपति इसमें मूल शब्द होता है। उसी प्रकार अपने शौर्य में सूर मूल शब्द हैं। तो ऑप्शन सी है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन सात है, मंद मंद में कौन सा समास हो जाएगा? क्या हो जाएगा इसका आंसर? मंद मंद शब्द में कौन सा समास है? तो देखिए जब भी ऐसे शब्द आए, समान शब्द की आवृत्ति हो रही हो, रिपीट हो रहा हो दो बार, मंद मंद हो गया, पल पल हो गया, हाथों हाथ हो गया, रातों रात हो गया, इन सभी में कौन से समास होंगे? अधिकतर में अव्ययी भाव समास। ऑप्शन फर्स्ट है इसका सही, सही आंसर। मंद मंद में अपने अव्ययी भाव समास है। मंद के बाद भी मंद, इसका समास विग्रह होता है। मंद के बाद मंद, इसमें अव्ययी भाव समास है। देखिए मंद मंद आ जाए, पल पल आ जाए, पल पल है, रातों रात आ जाए, या फिर आ जाए अपने हाथों हाथ आ जाए, इन सभी में अपने कौन से समास होंगे? अधिकतर में अव्ययी भाव समास हो गए। अधिकतर क्या, लगभग सभी में अपने अव्ययी भाव समास होंगे। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, रेलगाड़ी शब्द का समास विग्रह क्या होगा? देखिए काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। रेलगाड़ी का अगर समास विग्रह पूछा जाए तो देखिए रेल अपने एक पटरी को कहते हैं, रेल यानी पटरी। तो अपने जो पटरी पर गाड़ी चलती है, पटरी यानी कि रेल पर जो गाड़ी चलती है उसको अपने रेलगाड़ी कहा जाता है। तो अपने रेल या पटरी पर चलने वाली गाड़ी, ये हो जाएगा रेलगाड़ी। ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर। और देखिए रेलगाड़ी में अपने समास कौन सा है? समास विग्रह तो अपने रेल या पटरी पर चलने वाली गाड़ी हो गई, लेकिन समास कौन सा है? तो देखिए मध्यम पद लोपी, मध्यम पद लोपी तत्पुरुष समास है। मध्यम पद लोपी तत्पुरुष समास, इसको अपने आ, ये लुप्त पदलोपी तत्पुरुष समास भी कह सकते हैं, मध्यम पदलोपी तत्पुरुष समास भी कह सकते हैं। तो अपना ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्द में तत्सम शब्द कौन सा है? तो देखिए अहीर, अफीम, तेल या फिर आदित्यवार। यहाँ पर तत्सम शब्द यानी कि जो संस्कृत के समान शब्द हैं, जो आज भी हिंदी भाषा में वैसे के वैसे प्रयुक्त होते हैं, उनको अपने तत्सम शब्द कहा गया है। तो तत्सम शब्द कौन सा है, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए अहीर अपने तद्भव है, अफीम भी तद्भव है, तेल भी अपने तद्भव है, लेकिन आदित्यवार अपने तत्सम शब्द हैं। आदित्यवार का अगर तद्भव देखें तो क्या होगा? इतवार होगा, इतवार, ये अपने तद्भव हैं। और देखिए इन सभी के अगर तत्सम शब्द देखें तीनों के ऊपर वाले, अहीर का तत्सम क्या हो जाएगा? अहीर का तत्सम अपने आभीर होता है, आभीर, आभीर। और अब अफीम का तद्भव क्या हो जाएगा? सॉरी तत्सम क्या हो जाएगा? तद्भव तो खुद अफीम है, तत्सम क्या हो जाएगा? अहिफेन हो जाएगा, अहिफेन, अहिफेन। और तेल का क्या हो जाएगा, ये डबल मात्रा आ जाएगी तैल। ये अपने ये इधर वाले ये ये वाले तत्सम है और ये वाले तद्भव हैं। और अपने आदित्यवार ये अपने तत्सम है, ये आप ध्यान रखें ये तत्सम है, जिसका तद्भव क्या होगा, इतवार होगा। ये बातें आप ध्यान रखें, प्रश्न पूछे जाते हैं बार बार। अगला प्रश्न है, निम्न में से देशज शब्द कौन सा है? देशज, औरत, मुहावरा, हिम्मत या उटपटांग। तो देखिए औरत, मुहावरा और हिम्मत ये तीनों शब्द अपने अरबी भाषा के शब्द है, अरबी भाषा के शब्द, लेकिन उटपटांग अपने हो जाएगा देशज शब्द। ऑप्शन डी है एकदम करेक्ट आंसर। अरबी भाषा के शब्द अगर पूछ ले तो औरत हो गया, मुहावरा हो गया, हिम्मत हो गया, ये अपने अरबी भाषा के शब्द है। और उटपटांग अगर पूछा जाए तो ये देशज शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्न में से भाववाचक संज्ञा का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो देखिए भाववाचक संज्ञा का उदाहरण कौन सा नहीं है? ऊंचा, लंबाई, बुढ़ापा या पढ़ाई, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए लंबाई में भाववाचक संज्ञा है, बुढ़ापा में है, पढ़ाई में है, लेकिन देखिए ऊंचा एक विशेषण है, विशेषण, ऊंचा एक विशेषण है, इसकी भाववाचक संज्ञा क्या होगी? ऊंचाई होगी, ऊंचाई, ऊंचाई अपने भाववाचक संज्ञा है, अपने ऊंचा क्या है, विशेषण है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कौन सी भाववाचक संज्ञा नहीं है अपने? ऊंचा भाववाचक संज्ञा नहीं है। ऑप्शन फर्स्ट है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन बारह है, कोई मिल गया वाक्य में किस सर्वनाम का प्रयोग हुआ है? तो देखिए किस सर्वनाम का प्रयोग हुआ है इस वाक्य में, कोई मिल गया। तो देखिए यहाँ पर कोई शब्द दे रखा है, कोई मतलब कोई भी हो सकता है, राम हो सकता है, श्याम हो सकता है, मतलब उसके बारे में निश्चय नहीं है कि यही आदमी है। यहाँ पर अगर होता राम मिल गया, श्याम मिल गया, तो हमें पता है राम मिला है, श्याम मिला है, फिर कोई और मिला है। लेकिन देखिए कोई मिल गया, यहाँ पर इसका निश्चय नहीं है, यानी कि अनिश्चय है, ये अनिश्चय है, पता नहीं कौन मिला है। तो देखिए इसका क्या हो जाएगा अपने अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, इसमें अपने अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। और देखिए अगर पूछा जाता राम मिल गया, श्याम मिल गया, तो इसमें कौन सा हो जाता अपने निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाता। तो अपने इसका क्या हो जाएगा आंसर, ऑप्शन बी अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। क्वेश्चन तेरह है, संजय ने गगन को बहुत जोर से मारा, इस वाक्य में उद्देश्य कौन सा है? तो देखिए जब हम वाक्य रचना पढ़ते हैं उसमें उद्देश्य और विधेय वाक्य के दो अंग हैं, उद्देश्य व विधेय ये वाक्य के दो अंग होते हैं। उद्देश्य का मतलब क्या होता है, आपने पढ़ा होगा, कर्ता और कर्ता का जो विस्तार होता है, कर्ता का विस्तार, इसको तो बोलते हैं उद्देश्य। और विधेय किसे कहते हैं? तो देखिए कर्म और क्रिया, इन दोनों को, और कर्म और क्रिया का विस्तार, इन सभी को अपने विधेय में शामिल किया जाता है। तो देखिए एक तो कर्ता और कर्ता का विस्तार ये तो अपने उद्देश्य में आता है, और कर्म और कर्म का विस्तार और क्रिया और क्रिया का विस्तार ये अपने आता है विधेय में। और ये होता क्या है? तो देखिए संजय तो यहाँ पर हो गया अपने कर्ता, और संजय ने ये हो गया अपने कर्ता का विस्तार, मतलब साहसी संजय ने अगर आ जाए, साहसी संजय ने, संजय ने, तो संजय तो यहाँ पर हो गया अपने कर्ता, और साहसी संजय मतलब ये कर्ता का विस्तार हो गया। अगर ऐसा पूछा जाता तो ये हो जाता। तो इसमें देखिए संजय ने अपने क्या है, संजय इसमें है कर्ता, तो कर्ता क्या हो जाएगा अपने, ये हो जाएगा अपने उद्देश्य, ऑप्शन बी हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। संजय ने ये हो जाएगा इसमें उद्देश्य। और विधेय कौन सा है, तो देखिए गगन, गगन को बहुत जोर से मारा, ये पूरा अपने विधेय में आता है। गगन को बहुत जोर से मारा, क्योंकि देखिए गगन इसमें है कर्म, और बहुत जोर से मारा, बहुत मारना इसमें है क्रिया, मारना क्या है इसमें क्रिया, लेकिन बहुत जोर से ये अपने क्रिया का विस्तार हो जाएगा, तो ये अपने पूरा विधेय में आता है। जब हम वाक्य रचना अलग से टॉपिक पढ़ेंगे उसमें हम डिस्कस कर लेंगे, ये टॉपिक हम अलग से लेंगे। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा अपने, संजय ने इसका है करेक्ट आंसर, ऑप्शन बी, ये अपने है उद्देश्य, ऑप्शन बी है करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्न में से निषेधवाचक वाक्य कौन सा है? तो देखिए निषेध मतलब मना करना, जिसमें नहीं होने का भाव हो, नहीं होने का भाव हो वह अपने निषेधवाचक वाक्य हैं, सिंपल सी बात है। तो देखिए राम विद्यालय नहीं जा रहा है, तो सिंपल सा हो गया अपने जिसमें निषेध यानी कि नहीं होने का भाव हो वो अपने निषेधवाचक वाक्य हैं, तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर, ना राम विद्यालय नहीं जा रहा है, ये अपने एकदम करेक्ट आंसर। बाकी देखिए हम गांव जाते हैं, परीक्षा संभवतः अगले माह होगी, एक गिलास पानी लाओ, ये अपने इसमें नहीं होने का भाव नहीं है, राम विद्यालय नहीं जा रहा है, इसमें नहीं होने का भाव है। अगला प्रश्न है, राम ने बताया कि कल छुट्टी रहेगी, उपयुक्त प्रकार का वाक्य कौन सा है? तो देखिए राम ने बताया कि कल छुट्टी रहेगी, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य है, इनमें से कोई नहीं, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए जब भी ऐसे प्रकार के वाक्य आए, वाक्य आए कि राम ने बताया कि, की आ जाए अगर, और आगे जिज्ञासा का भाव रहे कि राम ने क्या बताया, पता नहीं क्या बताया, इतना सही करके के रुक जाए, राम ने बताया कि, तो इसमें अपने पूरा वाक्य क्लियर नहीं हो रहा है, जिज्ञासा का भाव है, आगे क्या बताया ये हमें पता नहीं चला अब तक। तो देखिए इस प्रकार के वाक्य अपने मिश्रित प्रकार के वाक्य होते हैं। एक या एक से अधिक उपवाक्य जो योजक शब्दों से जुड़े होते हैं, योजक शब्द मतलब की हो गया, ये अपने योजक शब्द हैं, लेकिन एक तो इसमें प्रधान वाक्य होता है और एक एक इसमें आश्रित उपवाक्य होता है। यानी कि प्रधान उपवाक्य कौन सा हो गया, राम ने बताया, राम ने बताया, ये तो अपने प्रधान हो गया, और कल छुट्टी रहेगी ये अपने आश्रित उपवाक्य हो गया, आश्रित उपवाक्य यानी कि आश्रित उपवाक्य पूरी तरीके से इस पर निर्भर करता है। तो राम ने बताया कि कल छुट्टी रहेगी, अपने मिश्रित प्रकार का वाक्य हो जाएगा। या आप सिंपल भाषा में समझ लीजिए, जिस वाक्य में आधा अगर हो जाए, राम ने बताया कि, यहाँ तक ही हो जाए और जिज्ञासा का भाव रहे कि हमें आगे क्या बताया राम ने, तो इस प्रकार के वाक्य जो भी होते हैं अपने मिश्रित प्रकार के वाक्य होते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर, आंसर मिश्रित वाक्य है। अगला प्रश्न अपने, सम्राट का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो देखिए सम्राट शब्द का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा, साम्राज्ञी हो जाएगा इसका सही आंसर। सम्राट का अगर पूछा जाए स्त्रीलिंग तो साम्राज्ञी हो जाएगा, ऑप्शन बी है करेक्ट आंसर।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प पक्षी का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो देखिए पक्षी का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? ठग, विहग, द्विज या फिर विहंग, कौन सा हो जाएगा सही आंसर? तो देखिए सिंपल सा ये ठग, ठग अपने पक्षी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। देखिए खग तो अपने पक्षी का पर्यायवाची शब्द होता है, खग, खग आपने पढ़ा होगा, खग अपने पक्षी को कहते हैं। विहग भी अपने पक्षी को कहते हैं। द्विज ये अपने ब्राह्मण का भी पर्यायवाची शब्द है और पक्षी का भी पर्यायवाची शब्द है, और विहंग ये भी अपने पक्षी को कहते हैं। तो अपने ठग हो जाएगा एकदम सही आंसर, ये अपने पक्षी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठग अपने एक तरह से कह सकते हैं लुटेरा या फिर चोर को अपने ठग कहते हैं। अगला प्रश्न है, कनक, कंचन, हिरण्य, हेम, हाटक ये सब किसके पर्यायवाची शब्द हैं? तो देखिए कनक, कंचन, हिरण्य, हेम, हाटक ये सभी अपने सोना, सोना के पर्यायवाची शब्द हैं। सोना जिसको स्वर्ण भी कहते हैं, स्वर्ण के। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। कनक आ जाए, कंचन आ जाए, हिरण्य, हेम, हाटक ये सभी अपने स्वर्ण के या फिर सोने के पर्यायवाची शब्द हैं। ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, धनवान का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो देखिए धनवान का विलोम शब्द क्या है, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए धनवान मतलब जिसके पास धन बहुत अधिक है, और गरीब, गरीब अपने अकिंचन, अकिंचन को गरीब या फिर दरिद्र, दरिद्र भी कहते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। धनवान का विलोम शब्द क्या हो जाएगा अपने? अकिंचन हो जाएगा। अकिंचन जो, जो बहुत गरीब होता है या फिर दरिद्र होता है उसको अपने अकिंचन कहते हैं। तो देखिए इसका आंसर अपने ऑप्शन फर्स्ट है। बाकी देखिए किंकर है, कंचन है, धनाढ्य है, इनके भी आप अर्थ समझ लीजिए, कभी काम आएंगे। किंचन किसे कहते हैं अपने? तो देखिए किंचन अपने दास या फिर नौकर, दास नौकर इसको अपने किंचन कहते हैं। या फिर आ जाए गुलाम, ये अपने इसके लिए अपने किंकर शब्द प्रयुक्त होता है, किंकर। कंचन हमने अभी देख लिया है, स्वर्ण का पर्यायवाची शब्द होता है। धनाढ्य का मतलब बहुत अधिक धन वाला। तो अपने ये ये भी शब्द आप ध्यान रखिए, कभी आपके भविष्य में काम आ सकते हैं। तो देखिए किंकर अपने हैं दास, नौकर, गुलाम, और धनवान का अपने अकिंचन हो जाएगा विलोम शब्द। अकिंचन का मतलब बहुत दरिद्र या फिर गरीब व्यक्ति। अगला क्वेश्चन है, श्याम किसका विलोमार्थी शब्द है? तो देखिए श्याम, सबसे पहले आप इसका अर्थ समझिए। श्याम का मतलब क्या होता है? काला। काला, तो इसका विलोम शब्द क्या हो जाएगा? पीला, लाल, नदी या फिर श्वेत। तो देखिए श्वेत हो जाएगा एकदम सही आंसर, श्वेत या फिर सफ़ेद अपने इसका पर्यायवाची शब्द है श्याम का। तो ऑप्शन डी है एकदम करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, कर शब्द का उपयुक्त अनेकार्थक शब्द कौन सा है? तो देखिए कर शब्द का अनेकार्थक शब्द क्या है? तो देखिए कर अपने हाथ को भी कहते हैं, हाथ या फिर करने वाला, करने वाला इसको भी कहते हैं। और देखिए अपने किरण, किरण जो होती है अपने किरण को भी कर कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने हाथ, किरण, कर, करना, करने वाला, जैसे हित कर, ये अपने आते हैं सब जैसे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने हाथ, किरण, करना, ऑप्शन डी है एकदम करेक्ट आंसर। कर का अपने अनेकार्थक शब्द है हाथ, किरण, करना, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न है, अनल अनिल शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? तो देखिए अनल और अनिल, इसका सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो देखिए अनल किसे कहते हैं, आपने पढ़ा होगा। अनल किसे कहते हैं? अनल अपने आग का पर्यायवाची शब्द है, आग का। और अनिल किसे कहते हैं? अनिल अपने पवन या फिर हवा का पर्यायवाची शब्द है, पवन या फिर हवा का। तो अपने आग और पवन या फिर हवा हो जाएगा इसका सही आंसर। अनल तो अपने कहते हैं आग को और अनिल कहते हैं अपने पवन या फिर हवा को। तो आग व हवा हो जाएगा इसका सही आंसर। इसमें आप कंफ्यूज मत होना। पहले अनल दे रखा है तो पहले आग आएगा और अनिल बाद में दे रखा है तो बाद में हवा आएगा या फिर पवन भी आ सकता है। तो ऑप्शन बी है आग और हवा। अनल अनिल ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, आप ध्यान रखें, ये वापस पूछा जा सकता है। तो आग और हवा हो जाएगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है, अभिज्ञ और अविज्ञ का उचित शब्द युग्म कौन सा है? तो देखिए हाँ, शब्द युग्म अभिज्ञ और अविज्ञ दिखने में एक समान है लेकिन बिल्कुल इस इनके अर्थ एकदम उल्टे हैं। तो देखिए अभिज्ञ किसे कहते हैं? जो जानकार हैं, यानी कि जो जानने वाला है, जानकार, उसको अभिज्ञ कहते हैं। और अविज्ञ किसे कहते हैं? अविज्ञ मतलब जो अनाड़ी हैं, यानी कि मूर्ख हैं, मूर्ख व्यक्ति को अविज्ञ कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जानकार अपने अभिज्ञ को कहते हैं, अविज्ञ अपने अनाड़ी या मूर्ख को कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, जानकार और मूर्ख, ये इसका सही अर्थ है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर, जानकार और मूर्ख। अभिज्ञ आप ध्यान रखें जानकार हैं और अविज्ञ अपने मूर्ख हैं। अगला प्रश्न है, ये अपने वाक्यांश के लिए एक शब्द है, हर समय दूसरों की कमियां ढूंढने वाला, इसके लिए वाक्यांश का एक सार्थक शब्द क्या होगा? वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो देखिए हर समय जो दूसरों में कमियां ढूंढता है उसको छिद्रान्वेषी कहते हैं। ऑप्शन फर्स्ट, छिद्रान्वेषी अपने जो कमी ढूंढने वाला होता है हर समय दूसरों में, ये अपने छिद्रान्वेषी कहलाता है। ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका सही आंसर। देखिए हमने टॉपिक वाइज भी काफ़ी सारे प्रश्न देख लिए हैं हिंदी के, जैसे उपसर्ग हो गया, प्रत्यय हो गया, विलोम शब्द हो गया, ये भी आप जाकर देख सकते हैं। वाक्यांश के लिए एक शब्द हो गया, इनके भी हमने अलग से पूरी विस्तृत क्लास ले लिए हैं, आप जाकर सर्च कर करके देख सकते हैं और हमारे चैनल पर आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी। अगला प्रश्न है अपने, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो देखिए वाल्मीकि का शुद्ध शब्द पूछा है, वाल्मीकि का, तो इसका शुद्ध शब्द हम किस प्रकार लिखेंगे वाल्मीकि को? तो देखिए आप ध्यान रखें, वाल्मी मी यहाँ पर बड़ा आता है और ये की छोटा आता है वाल्मीकि। यहाँ पर बहुत सारे कंफ्यूज हो जाते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और बार बार ये पूछा जाता है, तो इसको आप वेरी इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं। वाल्मीकि का अपने शुद्ध शब्द कौन सा है? वाल्मी, मी यहाँ पर ई की मात्रा इसमें बड़ी आती है और की में ई की मात्रा छोटी आती है, तो वाल्मीकि इस प्रकार लिखेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? अपने ऑप्शन बी हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। वाल्मीकि इस प्रकार लिखेंगे, मी की मात्रा बड़ी और की की मात्रा इसमें छोटी आएगी, तो ऑप्शन बी है एकदम करेक्ट आंसर। तो दोस्तों ये थे इस वीडियो के 25 महत्वपूर्ण प्रश्न और एक सिंपल से प्रश्न का आंसर आप सभी कमेंट करके बताना, आप सभी को इसमें इसका आंसर कमेंट करना है और अंत में आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है कि 25 में से आपको कितने क्वेश्चन एकदम करेक्ट आ रहे थे, ये भी आप ज़रूर बताएं। तो देखिए निम्न में से शुद्ध शब्द कौन सा है?
सारांश का आपने शुद्ध शब्द बताना है। इन चारों ऑप्शन में आप ढंग से पढ़ सकते हैं, शुद्ध शब्द कौन सा ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा। यह प्रश्न भी दो से तीन बार पूछा गया है, आपको कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। हिंदी के काफ़ी सारे वीडियो, राजस्थान जीके के, मेंटल एबिलिटी के काफ़ी सारे हमने पहले ही देख लिए हैं, वो भी जाकर आप देख सकते हैं। और ऐसे भी हम लगातार आपके लिए टेस्ट सीरीज रेगुलर लाते रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, बाय।